हेलो व्रवन वेल्कॉम यूओ अलेट लोकेश सर अलिम्लिम्टेड स्टडी जोन सो क्लास 11 रिवीजन फिजिक्स की टॉपिक हम लोग यहां पे एक क्लास चला रहे हैं तो इसमें हम कम्प्लिटली रिवीजन करेंगे तर्म वन और तर्म टू के सिलिबस का फिजिक्स चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और उठाते हैं एक बहतरीन सेंपल पेपर और जिसके सारे क्वेश्चन सम लोग यहां पे डिसक्श करेंगे देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम से हमारी चलिए शौर सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने हैं बताइए फर्स्ट क्वेश्चन आपसे बन गया है क्या वन बाई वन हम इसका हम सलूशन भी देखते जाएंगे दोस्तों देखेंगे वर फिफ्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम लोग असाइकलिस्ट इस मोविग विदे वलॉस्टी वी टॉंसर सर्कुलर पाथ अफ देडियस आर हेस इंक्लिनेशन विद द वर्टिकल इस गिवन वाई आपको वर्टिकल से इसका इंक्लिनेशन देना है यह यह साइकल वाली प्रॉबलम है आपको कई बार हमने बेनिंग उफ शैकलिस्ट पढ़ाई है तो यह याद कीजिये कि यदि कोई इस तरीके का पाथ है और यहां पर कोई cyclist जो है, यह cyclist के handle है, ठीक है बटा? और यह cyclist cycle चला रहा है, और यह इसका चका है cycle का, clear है बटा? तो यह आपको अपने तरब से जुका करके, इस तरीके का reaction प्रेडूस करता है. कहिए yes की no, अंदर की तरफ हलका सा जुकाता है, जुकाता है की नहीं जुकाता है? ओके, यह अपने आपको थोड़ा सा अंदर की तरफ जुका करके, रोड के तरफ, रोड के अंदर की तरफ जुका करके, reaction प्रेडूस करवाता है, इस तरीके से, और यहां यह मूर रहा है, clear क यह आर यहां ले लेता हूं मैं, चलिए, अब देखिए बिटा क्या होने वाला है, सबसे पहले नीचे बिटा, यहां पे लगता है, एम जी, बुलिए सोनो, तो अब एम जी, इधर पे लग गया है, और ये अपने वर्टिकल से कितना इंगल बना रहा है बिटा, मैं अलग कलर से दिखा रहा हूं आपको, थीटा एंगल बना रहा है, दिखा आपको यहलो कलर का एंगल, तो R का कमपोनेंट बिटा क्या ठुटेगा, R cos theta और यहां अंदर क्यों लगेगा R sin theta अब जो R sin theta होता है वो क्यों दे रहा है क्योंकि घोमने के लिए center की तरफ acceleration चाहिए है center की तरफ force चाहिए है तो R sin theta necessary centripetal force देता है that is equal to mv square by r radius of the path clear की not clear R यहां पर normal reaction है याद रखेगा R capital R is normal reaction ठीक है यह normal force ही बोलते है और small r radius है क्या है small r radius है clear है बटा R sin theta equal to mv square upon r and R cos theta कौन बेलेंस करेगा mg mg दोनों को divide कर देंगे यह cancel हो गया sign upon cos क्या हो गया 10 theta हो गया 10 theta हो गया m से m क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा that is equal to v square upon r ठीक है हमारी वेलोसिटी ठीक है cyclist की कोई दिक्कत नोट कर ले आप देखिए question number six देखिए question number six में क्या कह रहा है कि one end of the string of length L is connected to a particle of mass M and another end of the small peg on a smooth horizontal table ठीक है बेटा मतलब यह यहां पर यह कहा जा रहा है कि आपके पास में कोई smooth एक बड़ी सी टेबल है यह मैंने एक टेबल बना ली है चली गंदी बन गयी है दुबारा बनाता हूँ ठीक है बेटा चल जागा इतना यह center पर बेटा एक कोई point है यहां पर एक peg है यानि खीला सा है और यहां से एक जो है कोई point है कोई mass है वो इसके चारो और across motion कर रहा है बो लो clear है बेटा आप कहा रहा है इसको कौन घुमा रहा होगा तो ध्यान से देखिए इसको घुमाने के लिए tension लगेगी clear की not clear तो इस पर net force क्या लगेगा tension ही तो लगेगा because tension ही तो इसको mv square upon a provide करेगा clear की not clear तो answer इसका हो जागा a t is the tension in the string क्योंकि इसको घुमाने के लिए tension provide करेगा ठीक ना तो answer इसका a है 6th का answer a चली 7th question करते है ये तो work energy power का बहुत अगड़ा question है a body is initially at rest it undergoes one dimensional motion with constant acceleration the power delivered to it at time t is proportional to क्या की अपने इस में शोर नहीं बना very nice बिटा ऐसे बोल देना बहुत अचलकता है ठीक है देखें कैसे करेंगा इस question को ये है भाई साब question a body is initially at rest तो भाई साब कुल में लाके आप कहना चाहते हैं कि body initially rest में थी मतलब ये equal to 0 है it undergoes one dimension motion with constant acceleration मतलब acceleration constant है हम acceleration को constant मान लेते हैं क्या नाम देते हैं A ही देते हैं है ना acceleration equal to acceleration A that is constant अब क्या रहा पावर डिलिवर्ड हमको पावर निकालनी है at any time t हमको पावर निकालनी है at any time t अब अब पावर का फार्मला क्या होता है p is equals to dw by dt होता है p is equals to होता है dw by dt rate of change of work is called power clear की not clear और यहाँ पे acceleration A है now work यही यह मैं यहाँ पे लिखूँ dw by dt और कहीं न कहीं मुझे time की relationship ले करके आनी है मतलब मेरे को time को involve करना पड़ेगा यहाँ पे मेरे को time को involve करना पड़ेगा work is equal to होता है force into displacement अब यहाँ पे डी वाई डी टी फोर्स कितना लगेगा M into A mass भी constant है acceleration भी constant है वा भाई वा अब S चाहिए हमको तो S कैसे निकलेगा S के लिए माँ पास एक formula होता है S equal to ut plus half a t square बुले S होनो yes तो U तो 0 है 0 into 3 स्वाह 1 upon 2 A constant है t square मतलब कुल में लाकर के S की जगे आजाएगा half a t square बुले हाँ है न तो M A 1 by 2 constant है M constant है A भी constant है तो A दो बार हो गया है तो A का square clear के not clear और D by D T हो जाएगा T का square तो आप जानते हैं T square का differentiation 2 T होता है कि नहीं होता होता है तो 1 by 2 M A square into 2 T 2 से 2 cancel cancel तो M A square T देखे M constant है A constant है T की उपर पावर किती लगी है 1 मतलब इस constant को मैं हटाऊंगा तो power is directly proportional to T की पावर 1 तो कह रहा है कि पावर किसके पावर यानि B answer चेक करते हैं भई B answer सही की गलत है बिल्कुल सही 7th का answer B है अच्छे से note कर लें इस question के solution को बच्चो समझ में आगया शौर आपको नोट कर लें ओके बच्चो तो question number 7 हम कर चुके है question number 7 के बाद ये question number 8 जो है ये है moment of inertia यानि rotation motion का तो अभी हम नहीं कराएंगे इसको rotational motion हमारे सलेबस के अभी अंदर नहीं है तो हम बाद में देखेंगे इसको rotational motion अगला question भी बच्चो rotational motion का है तो ये भी नहीं करना हमे angular momentum is equal to the product of तो angular momentum वैसे मैं आपको बता दूँ कि angular momentum का formula लिख सकते हैं आप लिख लिजे L vector angular momentum equal to R cross P ठीक है ना और एक और होता है L equal to I omega L equal to I omega तो I मतलब moment of inertia और omega मतलब angular velocity तो इसका answer B होगा बट हमारे स्लिबस में नहीं इसलिए हम ज़्यादे इस पर focus नहीं करेंगे question number 11 भी बट्रो हमें ज़्यादे इस पर focus नहीं करना है then question number 12 चलिए अभी यहां से आ जाता है question number 13 से हमारे स्लिबस assertion दिया हुआ है the magnitude of average velocity of an object is over an interval of time is either smaller or equal to average speed of the object vector of the object over the same interval and reason दिया है velocity is a vector quantity and speed is a scalar quantity क्या लगता है शोर question समझ मैं आपको hmm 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 मैं बस वो तो पता velocity is displacement के लिए होता है और वो time के लिए I mean speed के लिए होता है तो एक time to magnitude is equal होता है और velocity आपको velocity less specific greater speed आपको आपको देखी question यह कह रहा है कि एक given interval के लिए जैसे यह देखे मैं आपके सामने दो domains हो कर रहा हूँ एक velocity time domain है एक मतलब scene velocity time का है और एक है speed time का speed time का तो यह कह रहा है कि the magnitude of average velocity of the object over an interval of time is either smaller than or equal to the average speed ठीक है ना इनका कहना है कि जो average velocity का magnitude होता है वो average speed के magnitude के या तो equal होता है या उससे कम होता है या उससे कम होता है ठीक है ना तो बताइए क्या ये बात सही है और अगर सही है तो क्या इसका reason जो दिया है ये है क्या कि कुछ और है ये बात सही है ये बात सही है ये बात सही है बट ये reason क्या कहना चाह रहे है मतलब B option कह रहे हैं चल ये देखते हैं क्या है answer question number 13 का correct answer है बिल्कुल सही और इसमें इन्होंने कहा भी बिल्कुल सही है देखिए ये तो आप जानते हैं कि speed जो होती है that is speed equal to होता है distance upon time ठीक है distance upon time हाँ तो speed जो होती है वो होती है distance upon time ठीक है और जो hello तो मैं ये कह रहा था कि जो speed होती है that is equal to distance upon time और velocity जो होती है equal to displacement upon time ठीक है ना sir हाँ बीट बोली है sir तो इसका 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 कि क्योंकि वो displacement होती है तो इसले क्योंकि वो final and initial पर depend करता है while जो speed होती है वो सीधा पूरा distance होता है हाँ वो इसने correct नहीं होती है अहाँ बिल्कुल correct तो हुआ मगर उसके पीचे final और initial पर depend करना because वो vector है क्योंकि vector initial और final पर depend करती है अगर आप किसी रास्ते पर चल रहे है भले आप चल के वापस लॉट आए देखिये गए और अगर आपको देखिये अब जैसे इस graph को समझा जाए तो मैं यहाँ पर explain कर सकता हूँ एक situation मैं आपको दे रहा हूँ जिसमें आप एक यूटन ले रहे हैं तो देखिये सुरू में आपका displacement time बढ़ेगा मतलब एक तरीके से आपकी velocity बढ़ेगी फिर आप टर ले लेंगे तो आपकी velocity negative हो जाएगी होगी की नहीं होगी होगी हम तो all total इसका average कम हो जाएगा but in case of speed क्योंकि आपकी distance बढ़ती ही जा सकती है इसलिए ग्राफ आपका नीचे कभी नहीं मुड़ सकता है समझ मैं है तो ये वाला बिल्कुल सही है कि the magnitude of average velocity जो होगा वो हमेशा कम होगा speed से clear की not clear और logically और जदे इसको easy करना हो तो चलिए थोड़ा और बात कर लेते हैं आपको मैंने बताया था कि distance is always greater or equal to magnitude of displacement ठीक है और यदी मैं दोनों में time interval का divide कर दूँ तो यहां भी time t और यहां भी time t तो distance upon time t को क्या कहते है average speed और इसे displacement upon time t क्या बोलते है average तो average speed is always greater or equal to average velocity ठीक है कोई दिकत चली 13 question done हमारा next question क्यों चलते है अगला question जो है यह भी ग्राविटेशन हाँ ग्राविटेशन के साथ जो है यह circular motion का भी बोला जा सकता है कुछ गलत नहीं है इसमें ठीक है आज चली देख लेते हैं question question देख लेते है circular motion भी question में लगा हुआ है question कहरा है comet move around the sun in elliptical orbit कहरा है question की जो comet होता है sun के around में एक elliptical orbit में move करता है तो यह देख लीजे यह माली जे sun है ठीक है पिटा और इसकी चारों तरफ एक elliptical orbit में एक comet move कर रहा है comet समझते है अब रहा ठीक ना heavenly body जो move करती है ठीक है यह comet move कर रहा है अची बात है the gravitational force on the comet due to sun is not normal to the comet velocity जो gravitational force है sun का वो comet की velocity के normal नहीं है मतलब पिटा यह जो angle है this is not equal to 90 degree ठीक है यह angle 90 degree के equal नहीं है circular motion में होता है equal ठीक है yes sir तो circular motion में जब equal होता है तो 90 degree equal होता है तो scene क्या बनता है force यह है displacement यह होता है तो work equal to formula fs cos theta तो fs cos 90 और cos 90 कितना हो जाता है 0 तो circular motion में जो work done होता है वो 0 हो जाता है बट यहां इनों ने पहले ही कह दिया कि theta 90 degree के equal नहीं है हाँ but the work done by the gravitational force over the complete orbit of the comet is 0 मगर इसके बावजूद एक orbit को complete करने में किया गया काम 0 होता है मतलब यहां से यहां तक का मैं total work done निकालूंगा तो delta w equal to 0 आ रहा है इसका कारण क्या है आप से यह पूछा गया है reason दिया है और reason दिया है gravitational force is non-conservative force लिए भाई बहुत ही सलल सवाल है क्योंकि force chapter में ही आपको मैंने conservative और non-conservative प्रहा है very good आपको answer पता है कि gravitational force conservative होता है बिल्कुल बात सही है अब बताए कौन सा सही है क्या उपर वाली situation सही है क्या assertion true है assertion true है मतलब आपका कहना है T C let's see does the answer is C बिल्कुल सही correct answer C है क्योंकि gravitational force is a conservative force और conservative force initial position और final position पर depend करता है जब initial और final position सेम है तो work done भी क्या होगा zero ठीक है एक complete close loop में move करने में किया गया काम zero होता है done yes okay next question the value of acceleration of the gravity does not depend on the mass of the body acceleration due to gravity mass of the body ये बटा प्योर gravitation ग्राप्टर का question है गलत नहीं है ग्रेविटेशन का है तो इस पर हम चर्चा नहीं करेंगे लेखी question number 17 में the mass of the mass and volume of a body are 4.237 gram and 2.5 cm3 okay find the density of the material of the body in the current significant figure अचा मुझी ये बताईए sure कि first data में कितने significant figure है चार और दूसरे में दो और rule बताईए कि जब दो number को divide करते हैं तो answer में जो आएगा division उसमें कितने significant figure होने चाहिए दो नहीं rule बताईए ना ऐसे क्यों बोल रहे हैं दो तीन ज्यादा वाले की कम वाले कम वाले जो चली देखते हैं देखिए rule ये होता है कि कम वाले significant figure होने चाहिए तो इसमें कम इसमें 2 है तो answer हमेशा 2 significant में ही देंगे तो आपके पास answer आया है 1.6948 अगर आप यहाँ तक लिखेंगे तो आपको 1 marks मिलेगा तो आपको क्या करना है 9 को रांड ओफ करना है बुली आपको आपको एक्शली 6 को ओमेट करना है क्योंकि दू डिजिट पर answer ले जाना है तो 6 के बाद 9 लगा हुए है तो बताई क्या हो जा गई बस तो इसका अंसर है 1.7 gram per cm3 clear चली 17 का पहला पार्ट हो चुका है सेकेंड पार्ट पढ़िये क्वेश्चन आपको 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 क्या आपको 500 500 आपको असर आपको आप मुझे टाईम में बता रहे Wick आपको आपको 15 स्टेंस उचाए ट्रोर भाइसाब आपको आपको हूर उन्यू आपके पास फर्मुला होता है, distance equal to speed into time, clear की not clear? आजए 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 और आपके पास जो speed दी है, वो unity दी है, question में, देख लीजे, the speed, the new unit of length is chosen, speed in light and vacuum is unity, clear? हां, हां, मतलब की, the new unit of length, length की unit, unity बोली है, clear? ह CAT, clear? तो length की unit बोली है, तो speed equal to क्या होता है? distance upon time, होता है की नहीं होता? तो जब speed equal to distance upon time होता है, तो speed की unit क्या बनेगी? distance है unit upon second, तो distance बनेगी one unit upon second बनेगी की नहीं बनेगे? हां, स्पीड की unit, clear? यह सर्थ. तो ठीक है यह हो गई इस्पीड और यह हो गया टूटल टाइम पांसो सेकंड सेकंड से सेकंड से सेकंड कैंसल आंसर फाइव हंडेड यूनिट आया इसको अच्छे से नोट करें अगली कोश्चन के लिए तैयार है हाँ जो ओके यह कोश्चन तो अगर आपसे नहीं बनता है तो आपको सन्यास लेलने चाहिए यह कैप बाइए विल्कुल सही वेक्टर एक कैप निकालना है आपको तो ए अपवान मैंने टूड़ है तो यह कोश्चन नहीं बन रहा है तो हमाले चले जाना चाहिए बट आपसे बन गया तो आपको नहीं जान देंगा हमाले अंसर आचुक नेक्स कोश्चन दिखते हैं अगला कोश्चन कोलीजन से है कोलीजन आरा आपके एक्जाम में हो गया हूँ अब हासरे हो बन ओकी यह बिलियर्ड बॉल है पहले का मास दोनों को दिया है इच अदर मतलब एक की विलॉस्टी पॉस्टिव होगी एक की निगेटिव होगी और तो six seconds से ठकर आते हैं और रिबांड हो जाते हैं इंपलस इंपार्टेड एओ संपल्स कर दो है तो इंपल्स कितना होता भी हा चेंज व्मोमेंटम तो दोनों तो सींपल है चेंज व्मोमेंटम निकाल लीजिए लीजिए भाई साब तो पहली बाल का मोमेंटम पहली बॉल देखे ये निकाल लिए आपने final momentum of a ball ठीक है बिटा तो change in a momentum equal to initial momentum into final momentum clear ओकी ये आजाएगा इस तरीके से थोड़ा सा मैं इसको आपको और elaborate करता हूँ diagram की जरूरत है इस question में देखिए बच्चो ये दो balls थी एक ये ball है ठीक है शौर ये ball इधर आ रही है ball a ये ball b ये इधर आ रही है शौर ये पूछ रहा है कि ball a ने ball b के उपर कितना momentum दिया है ठीक है बिटा तो पहले ये ball 6 meter per second से आगे की ओर जा रही थी ठीक है बीच में बाद में इनके बीच में धुम धड़ाम हुई और ball वापस लोट गई सेम विलोस्टी से बूली क्लियर की नौट क्लियर तो अगर जाते समय की विलोस्टी 6 है तो लोटते समय की किती होगी 6 माइनस 6 होगी की नहीं होगी अब इसका इनिशिल मोमेंटम P1 क्या ये हो जाएगा P इनिशिल हो जाएगा की नहीं होगा अब लोटते समय है इसका क्या फाइनल मोमेंटम क्या ये हो जाएगा क्योंकि वे ये लोट गया है बूली हाए ना अब इस बॉल ने कितना इंपल्स दिया होगा तो आपको पता है कि इंपल्स एक्वल टू चेंजिन मोमेंटम होता है ये है issue मैं clever लो आइए इव क्योंकि तो पीव फाइनल मैंडस पी इनेशियल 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 क्लियर फाइनल मोमेंटम कितना इंदियू ना मैंस पाइनल शद़ टू इन्यादि भाइध है असम अट यज année पी इनेशियल अग्या मैंड07 0.3, answer would be minus 0.6, ठीक है बिटा, कोई दिक्कत है, ओके, नोट कर ले, बहुत अच्छा क्वेश्चन ही है, यहाँ पर इतना impulse इसने इंपार्ट किया है, और सेम इतना ही impulse दूसरी वाली भी इंपार्ट करेगी, यक्लेड हो, ढख अस्थ, दिक्जिया, od 7, दिक्जिया, क्या जो कीश्चन ही, यहीर, जो डिक्क है, शार्टन सुथ अड़ धुम, वर्क्राम्मा सीर्ट करेग्न, वाहलार्ट स्क्क्राम सीर्ट दिक्जिया, शार्टन सूड़कéri, ने दिक्क्राम सा व्क्राटन, अज़क् चलिए दूस्तों कॉश्चन नमर ट्वंटी की तरफ बढ़ते हैं स्टेत अड्पोर्व worक अरजी तरeम सदी का सबसे इंपॉर्टनल्ट स्टेत लिए सबसे इंप करेंगें चलिये तो यसको वर्क अनरजी थियुर्म को हम प्रूफ कर सकते हैं कैसे करेंगे।uminos method से भी प्रूफ कर सकते हैं ठीक है और हम इसको नॉर्मल तरीके से भी प्रूव कर सकते हैं तो क्या है नॉर्मल तरीका माल लीजे मेरे पास कोई ब्लॉक M है और यह इनीशिली U विलासिटी से मूव कर रहा है क्लियर और मैंने इस पे फोर्स लगाया फोर्स लगाने से यह ब्लॉक S डिस्प्लेस्मेंट चलने के बाद इसकी विलासिटी V हो जाती है बुलिए S की नौ Yes इसकी विलासिटी कितनी हो गई है V हो गई है चली तो अब हमें प्रूफ करना है कि चेंज एप्लाइड वर्क W is equal to हमें सो करना है चेंज इन काइनेटिक एनरजी यही होती वर्क एनरजी थियोरम क्लियर हुआ देखी इस क्वेश्चन में इन्होंने नहीं बोला है कि यूजिंग केल्कुलस मेथड अगर यह केल्कुलस से कहते हैं तो हमको फिर क्लियर क्लियर केल्कुलस से ही करना पड़ता बट यह किसी से भी करवा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है बोले ठीक है शौर सीन समयना आके आपको चलिए तो देखते हैं रूल क्या होता है और वर्क is equal to फोर्स इंकि डिमठिस्ट्री नहीं होता है कि नहीं होता आई अभी देके एक फोर्स की इरेक्शन और दिस्ट्री में यडिर्शन की डिरेक्शन दोनोव साम है है की नहीं आई तो इसका वेक्टर ओपन होगा तो f का magnitude, s का magnitude और cos 0 degree because force or displacement दोनों same direction में है तो work is equal to f into s, okay? Yes, sir. Now you all know कि f equal to ma तो mass multiply by acceleration into displacement s, okay? Yes, sir. अब चलिए हम लगाते हैं s का rule तो by third equation of motion third equation of motion क्या कहता है? third equation of motion क्या कहता है? चलिए, sorry बच्चो, screen corrupt होगी थी तो मैं यह कह रहा था कि आपके पास में एक block m है इसमें आप force लगाते हैं, एक constant force displacement s की direction में initial velocity u से इस force के application से final velocity भी हो जाती है definitely कुछ acceleration produce होगा बूले बटा yes की no? आज ओके तो देखे, मेरे पास work done is equal to कितना होगा? अच्छा मुझे proof क्या करना है? मैंने पहले बता दिया था की work done equal to change in kinetic energy यही होती ही work energy theorem so work done equal to force into displacement vector form में so w is equal to mod f mod s cos theta cos 0 हो जाएगा तो w equal to f into s cos 0 की value 1 ठीक है शौर? so f equal to होता है mass into acceleration into s अब लगा दीजे third equation of motion लिखेंगे by third equation of motion v square equal to u square plus 2 a s clear है बिटा? तो final velocity v square है initial u है और plus 2 a s तो लिए हो सब कुछ same है तो हम किबल a s की value निकाल ले तो v square minus u square हो जाएगा अब i2 हो जाएगा यहाँ पर a s की value put कर दे so w equal to m v square minus u square upon 2 को मैं दोनों में distribute कर सकता हूँ कर सकता हूँ? so this is half mv square minus half mv square minus half mv square and this is equal to change in kinetic energy है की नहीं है? so this is called work energy theorem बनेगा? note कर ले so this is called work energy theorem ओके दोस्तों आईए देखे question number 22 एगला question unit and dimension का बहुत ही प्यार question बन गया बिट आप से? पूरा पूरा बन गया? बना की नहीं बना बिटा? हाँ sir बढ़ गया ओके चलिए देख लीजे solution एदि आपको देखना हो तो बहुत ही बहुत ही simple question एए f equal to a root x plus bt square तो comparison आपको करना है क्योंकि दोनों की dimension equal होंगी हर term की by the rule of dimension कह दो या rule of homogeneity कह दो समझ में आगया? चलिए तो बन जाएगा आपसे कोई दिकत तो नहीं इसमें? बना दिया sir ओके कुछ पूछना तो नहीं बच्चों इसमें? नहीं sir चलिए बहुत बढ़िया तो सीधे स्विच करते हैं question number 23 की तरफ एक बार solution को आँखों में भर ले आगे question number 23 question number 23 two bodies are thrown with the same initial speed at an angle alpha and 90 minus alpha with the horizontal calculate the ratio of maximum height attained by them and horizontal range बताईए कर लिया आपने कर लिया कोई दिक्कत तो नहीं है नहीं sir सीधा सीधा formula लगाना है बच्चों किसका formula लगाना है maximum height का और एक angle alpha है एक angle 90 minus alpha है तो h1 और h2 करके आप ratio निकाल सकते हैं ठीक है? दूसरा horizontal range है तो r1 और r2 करके आप बना सकते हैं कर लेंगे दोस्तों? यह देखिए बताईए बच्चों कोई problem है तो मैं आपको करवाओ इसको दुबारा बन गया अच्छे से? आच्छे ठीक चलिए बच्चों तो देखिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है क्या कह रहा है सवाल? derive kinematic equation velocity time relation and displacement time relation by VT graph for uniformly accelerated motion of a particle भाया यह graph नहीं बनाना है यह आपके तीनों equation का derivation है बहुत important derivation using graphical method ठीक ना है? देखिए लिखा है पहली line derive kinematic equation समझ गए? तो किस में किस में relation चाहिए है? एक velocity में time में और एक में displacement और time में ठीक है? मतलब आपको एक चाहिए है first equation और एक दूसरा चाहिए है second equation चलिए तो कैसे derive करते हैं? सबसे पहले हम graph बना लेते हैं वही हमारा पसंदीदा graph ये देखिए ये हमारा पसंदीदा graph है और starting कुछ इस तरीके से होती है initial velocity u है और final velocity v है clear की not clear? आँ सर्थ और हम जानते हैं कि ये final velocity v है initial time 0 है और final time t है clear? हाँ सर्थ तो हम जानते हैं कि what is acceleration by theoretically जो acceleration होता है graphically that is equal to slope of v t graph slope of v t graph clear की not clear? आँ सर्थ और slope का मतलब होता है बेटा 10 theta maths में slope का मतलब क्या होता है? 10 theta अब आप बोलोगे सर्थ ये theta कहां बन रहा है? तो my dear theta जो होता है time axis के साथ का angle होता है तो अगर ये angle theta है तो ये angle भी कितना होगा? theta theta तो आजाए ये diagram से by graph ये by diagram 10 theta is equal to perpendicular upon base अब बिटा ये v है ये u है तो ये क्या होगा? v minus u ठीक है न? अच्छा ज़राँ और value किसके निकल रही है? acceleration की acceleration की तो a equal to v minus u upon t ठीक है? तो a t equals to v minus u तो v equal to u plus a t और इस तरीके से Hitler की से ना पहला equation बनाने में सफल होती हुई ठीक है भाई? अच्छा v equal to u plus a t clear? अच्छा अब चलिए second equation प्रूफ करते हैं second equation हमें displacement देता है तो second equation निकालेंगे s equal to ut plus half a t square फिर से वही graph फिर से वही u फिर से वही v फिर से starting time 0 और final time t वो लो clear है बेटा? yes हाँ फर्क इतना आया है? फर्क इतना आया है कि by graph we know that हम का पता है हम का जानी थे बाबू हमको कच्छू नहीं पता बस इ पता है कि displacement जो होता है वो area होता है displacement equal to अभी पढ़ाय था मैंने area under vt graph बोलो भाई होता है कि नहीं होता है? आँ से आँ और displacement को हम किस से सो करते हैं? s s equal to area यह क्या दिख रहा है? यह रोहम बस दिख रहा है इसका कुछ नाम दे सकते हैं हैं आप o a b c तो area of rohombas rohombas है? यह rohombas नहीं है यह trapezium है क्योंकि दो side parallel है समझ गए? yes sir so area of trapezium o a b c होगा की नहीं होगा? आँ से अब you know that कि area equal to होता है one upon two sum of parallel side तो एक parallel you है और एक parallel भी है yes or no? आँ से into दोनों की बीच का जो gap है हो किसके equal है बेटा? time के equal दिख रहा की नहीं दिख रहा? क्योंकि t minus 0 clear की not clear? yes sir आँ से तो s equal to one upon two you और अभी हमने निकाला था भी equal to you plus 80 तो यहांपे करक देंगे you plus 80 और बाहर है you plus one by two you plus you कितना हो गया? two you प्लस 80 और यहाँ पे T बैठा हुआ है तो 1 बाइ 2, 2 UT प्लस 80 स्क्वार, हो गया बेटा की नहीं हुआ? हाँ से, हाँ से, 2 का बेटा डिवाइट कंदुल, तो क्या बन जाएगा UT प्लस हाफ 80 स्क्वार, तो क्लियर की नोट क्लियर है? तो यह बन जाएगा आपका 2nd equation of motion का प्रूफ, तो हम ग्राफिकल मेथट से करें है, ठीक है? दू मैथर्ड मैंने पढ़ाई है, ग्राफिकल भी पढ़ाई है, कैल्कुलप्ट भी पढ़ाई है, नोट्स निकाली है, देखिए, है ना, कैल्कुलस भी पढ़ाई है, सारी मैथर बन नी चाएगा मर्क डिवाइड के साथ तू जाए का 플र्ष के बाद हब बन जाएगा सका हाँ एक चले आंगे यही इसी question से हम third equation of motion भी प्रूफ कर सकते हैं अगर इस question में कह देता कि relation between initial velocity, final velocity और displacement और acceleration बनाना है तो यही से हम third equation of motion भी प्रूफ कर सकते थे कैसी देखिए यहां तक तो आ चुका है s equal to half of u plus v into t हम जानते हैं कि जो u plus v है इसको मैं पलट करके v plus u लिख दूँ तो कोई दिक्कत होने वाली नहीं है बूले ठीक है अब v equal to क्या होता है u plus at, at equal to कितना हो जाएगा v minus u, t equals to कितना हो जाएगा v minus u upon a तो t की value v minus u upon a, s equal to 1 by 2, v plus u, v minus u, mतलब v square minus u square upon a ठीक है, तो 2 into a बन जाएगा 2a और उपर v square minus u square इधर पे 2a इधर पे s, तो s का cross multiply कर देंगे, तो 2a s equal to v square minus u square so v square equal to u square plus 2a s, this is third equation of motion, जो की पूछा नहीं गया था done, yes sir, इसको note कर ले, पर नहीं, चले दिखे, अब हम बात यहाँ पर कर रहे हैं, centripetal force की या centripetal acceleration की, तो पहले हम basic बात करते हैं, centripetal acceleration, proof इसको कई तरीके से कर सकते हो, बट जो main इसका proof geometrically होता है, उससे किया जाता है, अब देखे, आपको मैं कुछ, इसके fundamental सिखाने कोशिश करता हूँ, मान लो बिटा, इस point पर एक velocity है, v1, ठीक है बिटा, और इस point पर एक velocity है, v2, clear है, आज़र, अब हमको यह देखना है, हम जानते हैं, कि acceleration equal to होता है, change in velocity upon change in time, और acceleration की direction जो होती है, वो change in velocity की direction होती है, बोली होती की नहीं होती है, आज़र, तो change in velocity यहाँ पर कितनी है, v2 minus v1, upon delta t, ठीक है बिटा, तो मैं v2 minus v1 बनाने की कोसिस कर रहा हूँ, आप देखे, यह v2 है, मैं इसको जो है, उठा करके थोड़ा आंगे ले आता हूँ, ठीक है, मैं इसको उठा करके थोड़ा कहां ले आता हूँ, आंगे, देखे, यह है, इसी को मैं copy करे लेता हूँ, यह लो पेस्ट कर दिया मैंने, यह लेजिए, दिख्या, अब इससे ज़्यादा पेउर तो हो नहीं सकता कुछ, हो सकता है की नहीं हो सकता, आंसर, आंसर नहीं, नांसर, यह v2 हो गया, और हमें कैच यह minus v1, तो यह बैठा है v1, हमें minus v1 बनाना है, मतलब इसका just opposite, clear की not clear, आंसर, तो भाईया, यह v1 है, इसका एक copy उठा के मैंने, यह paste मार दिया भाई साब, तो पीछे की direction में, अगर यह v1 है, आंगे की तरफ, तो क्या, यहाँ पे, यह minus v1 हो जाएगा, की नहीं हो जाएगा, clear है की नहीं है, clear, यहाँ यह हो जाएगा v2 और यह हो जाएगा minus v1, clear की not clear, हमें क्या चाहिए है, v2 plus minus v1, क्या चाहिए हमें देखो, यह देखो, इसको लिख सकता हूँ, v2 plus negative v1, चाहिए की नहीं चाहिए, तो क्या होता है भाई साब, rule यह होता है, कि अगर दो vector चाहेंग तो पहले लोग्राम मनाइए और उड़ो जो resultant आएगा वो यहां की तरफ आएगा, आएगा की नहीं आएगा, clear हुआ की नहीं हुआ, clear, तो यह जो जाएगा, यह क्या बनेगा, यह बनेगा, यह बनेगा, दोनों का resultant, v2 minus v1, दोनों का sum, बनेगा की नहीं बनेगा, तो द देखो बेटा ध्यान से, यदि मैं इसको उठा के यहां से ले जाओं, इस पॉइंट पर रखों, तो आप महसूस करना, देखो मैं किस पॉइंट पर बनाया, मैंने एडिशन किया है, मैंने इस पॉइंट पर एडिशन किया है, यह देखिए, इस पॉइंट पर एडिशन, किय दिखा भाई साब, सेंटर की तरफ, मतलब जो V2-1 होगा, वो एक तरीके से कहां लगेगा, सेंटर की तरफ, clear हो गया, that's why इस force को हम बोलते हैं, सेंट्रिपिटल फोर्स, समझ मैं है, यहां पर जो एक्सलेशन होता है, वो कहलाता है, सेंट्रिपिटल एक्सलेशन, और जो फो होता है, उसका हम बोलते हैं, सेंट्रिपिटल फोर्स, clear?